Hello viewers, exam study classes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है और करंट अफेयर अपडेट का ये हमारा थर्ड सेशन है और इसमें हम बात करेंगे कुछ महत्वपूर्ण इम्पोर्टेंट प्रश्नों की जो अक्सर चर्चा में रहते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं हम अपना ये सेशन। क्वेश्चन नंबर वन है, हाल ही में इंडोनेशिया की सरकार ने जकार्ता के स्थान पर किसे देश की नई राजधानी बनाने का ऐलान किया है? ऑप्शन है आचे, योग्यकार्ता, नुसतारा या फिर then पाशर। सही आंसर होगा ऑप्शन सी नुसतारा। तो बता दें कि जकार्ता में बढ़ता ट्रैफिक बोझ, जगह की कमी, भूकंप, बाढ़ और आग जैसी प्राकृतिक आपदाओं को जोखिम को देखते हुए सरकार ने यह फैसला लिया है और इंडोनेशिया की अब नई राजधानी होगी नुसतारा होगी, जिसे डेवलप किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, हाल ही में न्याय घड़ी जस्टिस क्लॉक स्थापित करने वाली भारत की पहली हाईकोर्ट बनी है। Maharashtra high court, Rajasthan high court, Allahabad high court या फिर गुजरात हाई कोर्ट। सही आंसर होगा option D Gujarat high court. तो गुजरात हाई कोर्ट न्याय घड़ी यानी कि जस्टिस क्लॉक स्थापित करने वाली भारत की पहली हाई कोर्ट बनी है, जहां अदालत परिसर में एलईडी दीवार होगी जो मामलों के निपटान और लंबित मामले आदि को प्रदर्शित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन है, भारत में राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? ऑप्शन है तेरहवा, सत्रहवा, इक्कीसवां या फिर छब्बीसवां। सही आंसर होगा ऑप्शन बी सत्रहवा। तो बता दें कि सत्रह जनवरी 2022 को भारत में राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल यानी कि एनडीआरएफ का सत्रहवां स्थापना दिवस मनाया गया। एनडीआरएफ की स्थापना वर्ष 2006 में आपदा प्रबंधन अधिनियम 2006 के अंतर्गत की गई थी। इसकी स्थापना का उद्देश्य आपदा या संकट की स्थिति में त्वरित प्रतिक्रिया करते हुए जान माल की सुरक्षा करना होता है।
क्वेश्चन नंबर चार, भारत में हर वर्ष राष्ट्रीय पर्यटन दिवस नेशनल टूरिज्म डे किस तारीख को मनाया जाता है? ऑप्शन है इक्कीस जनवरी को, तेईस जनवरी को, पच्चीस जनवरी को या फिर सत्ताईस जनवरी को। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पच्चीस जनवरी। तो भारत सरकार ने देश की अर्थव्यवस्था के लिए पर्यटन के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए 25 जनवरी को राष्ट्रीय पर्यटन दिवस के रूप में स्थापित किया। पर्यटन के महत्व और इसके सामाजिक, राजनीतिक, वित्तीय और सांस्कृतिक मूल्य के बारे में वैश्विक समुदाय के बीच जागरूकता पैदा करने के लिए यह दिन मनाया जाता है। और इस वर्ष की जो थीम थी, ग्रामीण और सामुदायिक केंद्रित पर्यटन है। और 25 जनवरी से एक दिवस और है, उसको भी बता दें कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस। तो 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस भी मनाया जाता है, इसे भी आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, कितने बच्चों को वर्ष 2022 का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार मिला है? ऑप्शन है 25 बच्चों को, 29 बच्चों को, 35 या फिर 38 बच्चों को। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 29 बच्चों को। तो हाल ही में तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर भारत के 29 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया और इस पुरस्कार को प्रतिवर्ष बहादुर और प्रतिभागी प्रतिभाशाली बच्चों को उनकी उपलब्धियों के आधार पर प्रदान किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, तेईस जनवरी को किस व्यक्ति की जयंती पर पूरे भारत में पराक्रम दिवस मनाया गया? तो ये एक व्यक्ति कौन है? ऑप्शन है उधम सिंह, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आज़ाद या फिर भगत सिंह। सही आंसर होगा option number C, sorry option number B, Subhash Chandra Bose. तो 23 जनवरी 2022 को भारत में पराक्रम दिवस मनाया गया और यह दिवस प्रतिवर्ष 23 जनवरी को मनाया जाता है और इस दिन नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती मनाई जाती है। उन्हीं नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को ही पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इस बार नेताजी की 125वीं जयंती मनाई गई और इनका जन्म 23 जनवरी अट्ठारह सौ सत्तानवे को उड़ीसा के कटक में हुआ था।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, नेताजी रिसर्च ब्यूरो ने जापान के किस पूर्व प्रधानमंत्री को नेताजी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है? ऑप्शन है Toshiki Kaifu, Shinzo Abe, Naoto Kan या फिर योशिरो मोरी। और सही आंसर होगा option number B, Shinzo Abe. तो नेताजी रिसर्च ब्यूरो ने जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को नेताजी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया। कोलकाता में जापान के महावाणिज्यिक दूत नाकामुरा युताका ने आबे की तरफ से यह सम्मान प्राप्त किया और नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती पर उन्हें यह सम्मान प्रदान किया गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट, यूनेस्को ने भारतीय धरोहरों का विवरण निम्न में से किस भाषा में छापने की सहमति दी है? मतलब कि ये जो यूनेस्को है, यूनेस्को की जो वेबसाइट है उस पर जो भारत की जितनी भी जो धरोहर हैं, साइट्स हैं, उन साइट्स को के बारे में जो भी विवरण है उसे अब किस भाषा में छापा जाएगा, किस भाषा में प्रदर्शित किया जाएगा, कहने का मतलब ये है। तो ऑप्शन है अंग्रेजी, उर्दू, संस्कृत या फिर हिंदी। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, हिंदी। तो विश्व हिंदी दिवस पर संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन यानी कि यूनेस्को ने अपनी वेबसाइट पर भारत के विश्व धरोहर स्थलों का हिंदी विवरण जारी करने का निर्णय किया है कि अब जितनी भी जो इनके बारे में जानकारियाँ होंगी वो सभी हिंदी में ही प्रदर्शित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में जारी वर्ष 2021 की भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? ऑप्शन है नवासीवा, चौरानवेवा, पिचासीवा या फिर अठहत्तरवा। सही आंसर होगा पिचासीवा, ऑप्शन नंबर सी। तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की ओर से जारी वर्ष 2021 के भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में 180 देशों की सूची में भारत को पिचासीवां स्थान मिला और यहाँ भारत को पिछले साल की तुलना में एक स्थान का सुधार हुआ है, पहले छियासी। तो डेनमार्क, फिनलैंड, न्यूजीलैंड और नॉर्वे ने इस सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है।
क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलते हैं। तो हाल ही में कुल कितनी हस्तियों को पद्म अवार्ड 2022 देने की घोषणा हुई है? 125, 128, 135 या फिर 150। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 128। तो हाल ही में वर्ष 2022 के पद्म सम्मान मतलब पद्म अवार्ड 2022 से सम्मानित होने वाले हस्तियों के नामों की घोषणा हुई और इस बार 128 लोगों को पद्म सम्मान मिलेगा। इसमें चार पद्म विभूषण होंगे, सत्रह पद्म भूषण होंगे और 107 पद्मश्री पुरस्कार शामिल है। और ये भी बता दें कि इस वर्ष पहले पूर्व जो सीडीएस जनरल बिपिन रावत और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कल्याण सिंह को मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। हाल ही में भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार नियुक्त किए गए हैं। A K V Subramaniam, Nageswaran Trimurthy, Nageswaran Kumar, V Anant Nageswaran. तो सही आंसर होगा option number D V Anant Nageswaran. तो हाल ही में डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरन को भारत का नया मुख्य आर्थिक सलाहकार, इनके चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र नियुक्त किया गया है। और वी अनंत नागेश्वरन इस बार मतलब इस पद पर के वी सुब्रमण्यम की जगह लेंगे, तो उनके स्थान पर ये अपना पदभार संभालेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह, रूस, चीन, ईरान की सेना ने हाल ही में किस खाड़ी में संयुक्त नौसैनिक अभ्यास चिरू 2022 आयोजित किया है? बंगाल की खाड़ी में, अरब की खाड़ी में, पनामा की खाड़ी या फिर ओमान की खाड़ी में? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ओमान की खाड़ी। तो रूस, चीन और ईरान की सेना ने हाल ही में ओमान की खाड़ी में संयुक्त नौसैनिक अभ्यास चिरू 2022 आयोजित किया, जिसका उद्देश्य तीनों देशों के नौसेनाओं के बीच व्यवहारिक सहयोग को गहरा करना है। तो चिरू इसी से आप लगाते हैं C H for China, I for India, oh sorry C H China और आई ईरान और आर यू रूस। ठीक है, तो इन तीनों सेनाओं का, तीनों देशों का ये संयुक्त नौसैनिक अभ्यास था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किस केंद्र शासित प्रदेश में जेरी हैमलेट को केंद्र शासित प्रदेश का पहला दूध गांव घोषित किया है? दिल्ली, चंडीगढ़, लक्षद्वीप या फिर जम्मू कश्मीर। सही आंसर होगा Jammu Kashmir, option number D. तो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में जेरी हेलमेट को हाल ही में केंद्र शासित प्रदेश का पहला दूध गांव घोषित किया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, पनामा जंगल में खोजी गई वर्षा मेंढक की एक नई प्रजाति का नाम जिसका नाम किसके नाम पर रखा गया है? ऑप्शन है M S Swaminathan, B Malala Yousafzai, Greta Thunberg या नेताजी सुभाष चंद्र बोस। सही आंसर होगा ग्रेटा थनबर्ग। तो पनामा जंगल में खोजी गई वर्षा मेंढक की एक नई प्रजाति का नाम हाल ही में ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर रखा गया है। इस प्रजाति को प्रिस्टीमांटिस ग्रेटा थुनबर्ग बर्गे नाम दिया गया है और इस मेंढक को मूल रूप से 2012 में खोजा गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और ये हमारा इस सेशन का आखिरी प्रश्न होगा। इसमें हमने इस बार पांच प्रश्न और लिए हैं। पहली जो दो सीरीज थी उसमें हमने दस क्वेश्चन दिए थे, लेकिन इसमें हम पंद्रह क्वेश्चन की दिए हैं। चलिए, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पाँच फरवरी को किस शहर में रामानुजाचार्य की 216 फीट की मूर्ति का उद्घाटन करेंगे? पुणे, हैदराबाद, चेन्नई या फिर दिल्ली। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर बी, हैदराबाद। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 5 फरवरी को हैदराबाद शहर में रामानुजाचार्य की 216 फुट की मूर्ति का उद्घाटन करेंगे। और श्री रामानुजाचार्य ग्यारहवीं सदी के संत और क्रांतिकारी समाज सुधारक थे। और यहीं पर आपको ये बता दें कि जो रामानुजाचार्य की जो मूर्ति होगी, जो स्टैचू होगा, इसे स्टैचू ऑफ इक्वलिटी के नाम से जाना जाएगा। और यह मूर्ति विश्व की सेकंड सीटिंग, मतलब दूसरे नंबर की सबसे बैठी हुई मूर्ति होगी। पहली है भगवान बुद्ध की है और दूसरी रामानुजाचार्य की होगी जो बैठी हुई अवस्था में होगी। तो, तो ये पंद्रह प्रश्न थे जो करंट से थे हमारे।
तो थैंक यू इस सीरीज़ को देखने के लिए। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ किसी भी सीरीज़ को हम तैयार करते हैं तो उसमें काफ़ी मेहनत होती है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए तो फिर मिलेंगे अपनी अगले एक नई सीरीज़ के साथ में।